ओम शांती आच चौबिस जून दो हजार तेईस को हम मातेश्वरी जग्दंबा मां के स्मृति दिवस पर मातेश्वरी जी के अनमोल मधूर महावाक्य सुनेंगे और ये मधूर महावाक्य के चग्दंबा मां ने 21 जून 1961 को सुनाए थे ऐसा मैसूस होता है ये मीठी मा की मधूर लोरी हम सुन रहे हैं मम्मा ने समय के साथ साथ बच्चों को साउधान किया है कि माया अपना अंतीम दाओं किस तरह से चलेगी और कैसे कैसी परिक्षाएं बच्चों के सामने ले आएगी और बच्चे अगर परिपक्वन नहीं रहे तो बाप में भी संशे बुद्धी बना देंगी तो मीठी मा ने हम बच्चों को साउधान किया है कि बच्चे अनेग प्रकार की परिक्षाएं आएगी लेकिन कभी भी संशे बुद्धी नहीं बनना है माया के हर परिक्षा को पार करने की हिम्मत और धैरता रखते हुए पार करना है तो सुनते हैं आज के मीठी मा की मदुर लोड़ी चग्दंबा मा के स्मृति दिवस पर प्रातह क्लास में सुनाने के लिए अन्मोल महावात्य विश्य चुना है मम्मा ने माया के अनेग प्रकार के विग्नों से पार होना है तो चेकिंग पावर से अपने आप को साउधान रखो संभल कर चलो अभी चारो और माया का जोर है क्योंकि उसका राज्य है और पिछाडी के समय उसमें जितनी भी ताकत है माया में जितनी भी ताकत है वह अभी अपनी पूरी ताकत लगाएगी इसलिए जितना आगे बढ़ते जाएंगे उतना माया भी फोर्स देकर लड़ेगी पहले तो माया का पता ही नहीं था माया के वश में थे अभी पता चला है तो हमसे ही लड़ेगी माया का पता चला है जैसे जैसे साउधान होते जाएंगे तो माया हमसे ही लड़ेगी दुश्मन बनेगी प्यार भी करेगी तो अंदर दुश्मनी रख करके करेगी जानते हो कि माया हमारी दुश्मन है, तो किसम किसम के सभी बाते सामने आएगी, कोई बंधन नहीं है, फिर भी मन के फाल्तू विकल्प तंग करेंगे। पहले शरीर में कभी रोग नहीं हुआ होगा, अभी वह भी होगा। दुश्मन बन जाएंगे, मित्र संबंधी नहीं पूछेंगे, कई ऐसी उलट उलट बाते आ सकती है और आएगी, क्योंकि अभी अपना पिछला हिसाब सब चुक्तू होना है। अभी यह सब जो रावन का खाता था, उसको हम खतम कर रहे हैं। दे सहित, दे के सर्व संबंधों से अपनी बुद्धी हटाते हैं, तो फिर वह सामना भी होगा। इतर संबंधी भी सामना करेंगे। इसलिए ऐसी ऐसी बातों में संभलना है। कई तो सोचते हैं, क्या सोचते हैं, भगवान के बने तो और ही मुसीबते आ गई। जब मैं परमात्मा का बना हूँ, तो उसका ही सहारा लिया है। कई सोचते हैं बच्चे, कि जब मैं परमात्मा का बना हूँ, एक उसका ही सहारा लिया है, तो मेरा सब अच्छा हो जाना चाहिए। परंतु ऐसा नहीं है। कई ऐसे ख्याल करते हैं, कि हमारे पास कोई तकलिफ नहीं आनी चाहिए। परंतु परिक्षाएं जरूर होगी। ममा कहें यह नहीं कि भगवान के बने मना कोई परिक्षा नहीं आएगी। परिक्षाएं जरूर होगी। तरह तरह की बहुत बाते आएगी। तो ऐसा ख्याल नहीं करना कि शायद मुझे भगवान ही नहीं मिला है। यह भगवान है या नहीं? पता नहीं, हम कहीं उल्टे रास्ते पर तो नहीं है। जो भगवान नाराज हुआ है, ऐसे कई संकल्प आएंगे। संशय के भी कई संकल्प आएंगे। ऐसे ऐसे वीगनों के कारण कई टूथ जाते हैं। कोई मुसीबत आई, बात आई, तो समझते हैं, शायद यह भगवान ही नहीं है। पता नहीं क्या है। इसलिए इन सब बातों से बिचारे डर करके, किसी ने कुछ कह दिया, वा डरवा दिया, तो तूट पड़ते हैं। लेकिन यह सब तो होता आया है, शुरू से ही ऐसा होता आया है। यह भी बाप बतला देते हैं, कि इन सब का मूल कारण है, दे अभीमान. दे अभीमान के कारण, कहा काम की गोली, कहा क्रोध की, कहा लोब की, कहा मोह की, कहा फिर अनेक प्रकार के संशय की गोली लग जाती है। ऐसी बाते लाकर ही माया हटाने की कोशिश करेगी। यह सब माया के पास सही मार्क से हटाने के अस्त्र सस्त्र है। बुद्धी में उल्टी उल्टी बाते ले आना, उल्टी बुद्धी बनाना। यह तो माया का काम है, इसमें ही तो अपने को संभलना है, इसमें ही अपनी हिम्मत रखनी है। इसके लिए बाप कहते हैं, मेरे से बुद्धी योग रखो, तो तेरी बुद्धी उल्टी न वने। जट से उसको चेक कर सको, स्वयम को चेक करने की भी पावर चाहिए। तो चेकिंग पावर से अपने को साउधान रखो, और फिर उसी साउधानी से अपने को पार करो। यही माया के अनेक प्रकार के विगन है, इन ही से पार होना है, यही माया के विगनों से पार होना है, बाकि ऐसे नहीं है कि अभी हमारा सब कुछ ठीक हो जाए। नहीं, अभी तो पार होना है, अभी जो हमारा यह जन्म है, इसमें तो हमको बदलना है, इसीमें महनत की आवश्यकता है, सब कुछ अभी आराम से मिल जाए, तो फिर हम तो समझेंगे, यहां ही वैंकुंट है, यहां ही स्वर्ग है, फिर तो स्वर्ग को भी याद करना भूल जाएंगे इसी लिए बाप कहते हैं ये थोड़ी अंदर की महनत है इसमें बाहर से कुछ नहीं करना पड़ता है यह यह विगन आते हैं ऐसी ऐसी बाते आएगी इन सब बातों में अपना निश्चे अटल रख करके अपना पुर्शार्थ करना है साउधान रहना है पर दूसरों को भी साउधान किया जाता है कि गिरने वाले इस तरह से फिसलते हैं तो अपने को फिसलने से बचाना है चलते चलते कोई काम विकार के कारण फिसले कोई क्रोध के कारण फिसले कोई फिर मत भेद में आकर के फिसले यहां से ही गिरते हैं तो अभी गिरने से संबलना है मन में अनेक प्रकार के संकल्प विकल्प आएंगे इन साब बातों को यथार्थ रिती से समझना है कि यह भी सब बहुत जन्मों का उल्टा खाता जो बना हुआ है वह अभी एक ही जन्म में चुकाना है इसलिए यह सब बाते आएंगे इस एक ही जन्म में हम बहुत जन्मों का खाता चुकाने का पुर्शार्थ करते हैं बहुत जन्मों के कर्जदार अगर अभी नहीं आएंगे तो कम आएंगे? क्योंकि हम जनम जनम उनके थे, अनेक जन्मों का खाता स्टॉक होता आया है. कभी किसी जनम में थोड़ा-थोड़ा चुकाया भी होगा, फिर भी जो कुछ बचा हुआ है, इसी एक जनम में पूरा हिसाब किताब चुकाना है. माया भी देखती है, कि अगर अभी ये पूरा करजा नहीं चुकाएंगे, तो फिर कभ चुकाएंगे? इसलिए वो घिराव करेगी ना, कई जनम के करजदार निकल पड़ेंगे. समझ में आएगा, कि हमने अभी तो ऐसा कुछ किया ही नहीं है, फिर ये हमारा ऐसा दुश्मन क्यों बना? ये बात ऐसी क्यों आई? ये रोग क्यों आया? ये बात क्यों हुई? ऐसे अनेक सवाल मन में आएंगे, परन्तु नहीं. ये सब प्रकार की परिक्षाएं अभी ही आएंगे. अभी इन ही बातों से अपने को संभलना, समझना ये ही तो नौलेज है. मम्मा कहें, ये समझ रखना ये ही तो नौलेज है. ज्याम तो इसी का नाम है. करम की गती क्या है? ये सब आप विस्तार से समझाते हैं. करम का हिसाब कैसे बनता है? कैसे बिगड़ता है? कैसे सवरता है? और सवर करके फिर क्या बनते हो? ये सभी बाते बाप ही बैठ करके समझाते हैं. क्योंकि हमारे सारे करम की नौलेज बाप के पास है. हमारे किन करमों से दुरगती हुई है? उससे कैसे छुटे? कैसे हमारी गती फिर सदगती होगी? इस पूरी नौलेज के गती का चक्र बाप ने समझाया है. जिसके पास पूरा ग्यान है, वो कभी ही लेगा नहीं. अगर नौलेज की कमी है, तो फिर ही लेगा? उसके पाउं ढीले पड़ेंगे, फिर क्या होगा? फिर आश्चर्यवत पश्चंती, सुननती, कथंती, भागलती. ज्यान सुनने वाले, दूसरों को सुनाने वाले, साक्षातकार करने वाले, जिनोंने आरंभ में साक्षातकार भी किये हैं, सब तरह के तूट पड़ते हैं. ये सबी होता आया है, इसलिए इनी सब बातों में संबलने के लिए ये साउधानी दी जाती है. अपने पाउं कैसे मजबूत रखना है? ऐसे विगनों के समय अपने पाउं कैसे मजबूत रखना है? उसी मजबूती के लिए बाप किसम किसम से समझाते हैं. क्योंकि अभी मजबूत पाउं रख करके बाप से पूरा-पूरा अधिकार पाना है तो अधिकार पाने वालों को यह बतलाते हैं कि इन्हों को कितना हिम्मत और भरोसे से बल से काम लेना है कि विग्नों को पार करने के लिए और अधिकार पाने के लिए कितना हिम्मत भरोसे बल से काम लेना है हम भी वारियर्स है ना अपनी रुहानी लड़ाई कोई हाथ-पाउं से नहीं है परंत गुप्त है अमारी अंदर की युद्ध है और युद्ध करके उसमें हमें जीत प्राप्त करने है लक्ष यही है जीत प्राप्त करने विकारों से गुप्त लड़ाई है बाप भी गुप्त बैठ करके बच्चों में अभी सब बल भर रहा है साउधान कर रहा है कि बच्चे साउधान हो रहना यह माया का पिछाड़ी का फोर्स तुम्हारे पास आएगा परंतु तुम इन सब बातों में खिलनाने इन बातों को समझ करके अपने पुरुशार्थ को बहुत हिम्मत से और धायनाओं के साथ चलाना है पुरुशार्थ को कैसे आगे बढ़ाना है हिम्मत से और धायनाओं के साथ चलाना है उसमें अपना उल्लास उमंग रखते हुए उसे नशे और खुशी से आगे बढ़ने का पुरुशार्थ करते रहना है इसमें कोई दुख और अशान्ती की बात ही नहीं है अभी लाचारी वाला पुरुशार्थ नहीं करना है मम्मा कहे अभी लाचारी वाला पुरुशार्थ नहीं करना है कई ऐसे चलते हैं जैसे दूसरों पर महरबानी करते हैं महरबानी तो अपने उपर करनी है जो अपने लिए समझ करके पुरुशार्थ करते हैं उन्हों का पुरुशार्थ ठीक रहेगा हम अपने लिए करते हैं और किसी के लिए नहीं करते हैं अगर बिगाड़ते हैं तो भी अपना बिगाड़ते हैं सुधारते हैं तो भी अपना सुधारते हैं तो हर एक को अपने उपर एटेंशन देना है दूसरों को नहीं देखना है इसने ऐसा किया उसने ऐसा किया भाव, स्वभाव की बाते भी इसमें बहुत आती है बाहर के लोगों का सुनना करना सहज है क्योंकि समझते हैं वह तो अज्यानी है न इसलिए कोई बाहर वाल आकर कुछ बोल के जाए तो उसको हम ख्षमावी कर सकते हैं और समझ सकते हैं क्या रे इसमें तो ज्ञान है यह नहीं यह तो अज्ञानी है लेकिन ब्राम्मन परिवार में कोई ने कुछ कह दिया तो कहेंगे यहां भी वही चलता है तुरन संशे आने लगता है तो ब्राम्मन परिवार में कोई ने कुछ कहा किया तो कहेंगे यहां भी वही चलता है यहां आपस में कुछ होता है तो वह बात बहुत बड़ी लगती है परन्तु नहीं यही तो माया है अकर ब्रामन परिवार के ब्रामन भी अभी संपोन थोड़ी बने है और उनके हिसाब तो 84 जन्मों का है तो यहां तो जदा आएंगे ही बाते तो इसलिए मम्मा कहे यही तो माया है इधर भी माया किसी न किसी रूप में गुसेगी न कहेंगी देखे इसने मुझे छोड़कर इन्हे साथी बनाया है तो उन साथियों में भी इसको टककर खिलाए परन्तु हमें तो यह नौलेज है कि यह जो हिसाब किताब की टककर है यह पिछली है इसलिए ऐसे नहीं कहो कि अरे भगवान के बच्चे होकर यह क्या कर रहे है इसमें हिलना नहीं क्योंकि अभी ग्यान है कि यह भी इनके साथ कुछ हिसाब किताब है उसे योग और ज्ञान से काटना है ऐसे नहीं टककर खा करके काटना है नहीं वह तो हमारा विकर्म बन जाएगा हमने भी टककर खाना शुरू किया सुचा कि ऐसे जुक्तु करते हैं तो मम्मा कहे और ही हमारा विकर्म बन जाएगा उसमें संबलना है परंतु कई संशे में आ जाते हैं कि देखो ये ज्ञान में आ करके भी क्या कर रहे हैं तो कोई भी हिसाब किताब में टकर खाना अज्ञान है अभी ये अज्ञान निकल जाना चाहिए ये साब बाते समझाई जा रही है क्योंकि अभी ऐसी ऐसी बाते हो रही है तो इन्ही सब बातों में साउधान किया जाता है कहीं इन बातों के कारण बाप से जो तकदीर लेनी है वह तकदीर लेना गूलना जाए बेहत बाप से बेहत का वर्सा लेना ही छोड़ दे इसलिए बाप समझाते हैं बच्चे भले आपस में कुछ है भी लेकिन आल्वेज सी फादर आल्वेज सी फादर बाप को ही देखो बाप से जो वर्सा लेना है उससे ही मतलब है ना जिससे मतलब है उसको पकड़ करके रखो तकदीर आपस में खाते हो और छोड़ देते हैं बाप को मुम्मा कहे तककर आपस में खाते हो और छोड़ देते हो बाप को इसमें तुम्हारा ही नुकसान है तेरा वर्सा चला जाएगा ऐसा महामुर्ख नहीं बनना है नुकसान किसको है हमें यह है इसमें साउधान रहकर स्वयम को संभालना है ऐसे नहीं यहां गेट के अंदर आए तो सेफ हो गए, नहीं, सेफटी तो अपनी स्वयम करनी है, अगर कोई भी धार्णा में कमी है, तो फिर माया इधर भी गुश जाएगी, इधर भी गुश आएगी, इधर भी टककर खिलाएगी, कोई के भाव से, कोई के स्वभाव से, फिर बाप पढ़ाता है, ये भूल ऐसे टकर चकर की बातों में गिर पढ़ेंगे, इसलिए सावधान, एक को गिरता हुआ देखेंगे, तो दूसरे को सावधान करेंगे न, कि देखना, यहां फिसलन है, संभलना, सावधान रहना, यही तो अपना धर्म है, किसी को सावधान करना, यही तो अपना धर्म है, कह से कौन-कौन कैसे फिसलते या खिसकते हैं वह आप लोगों के ध्यान में इन एडवांस दिया जाता है आप चल रहे हो तो खबरदारी से चलना बाप से पूरा वर्सा पाना है तो फिर पूरा पाउं दृड़ता से रखना परमात्मा के ज्ञान की यह मन्जिल बहुत उची है यही जो बाते आती हैं इनसे पार होना और अपना पूरा अधिकार प्राक्त करना तो इन सभी बातों में अपने को संभालना है चाहे पुराने हैं या नए हैं यह बाते सब के लिए हैं नए पुराने सब के उपर माया की नजर है अभी हम कोई माया पुरूफ नहीं हो गए अगर आत्मा complete हो गए तो शरीर भी complete होना चाहिए परनतु नहीं अभी incomplete शरीर में बैठे हैं तो इसका मतलब कि आत्मा कुछ incomplete है पुरा संपूर नहीं बने लेकिन घड़ी-घड़ी माया की अंगूरी नहीं खाने है इससे चोट लगती है फिर वह रजिस्टर अच्छा नहीं रहेगा नाम तो खराब होगा न माया बहुत युप्ती बास होके गिराती है यही तो हमारी माया से लड़ाई है बाकि कौरो पांडव की कोई युद्ध नहीं हुई है यह तो पांडव ने माया से युद्ध की है अभी हमें क्या करना है अभी ममा कह भी हमें क्या करना है अपने को माया से सेफ करते चलो तूसरा अपना तन मंधन फिक्स डिपोजिट अल्माइटी बैंक में रखो इसे ensure करके अपने स्रेश्ट कर्म से अपना भविश्य उंच बनाते चलो जो करेगा सो पाएगा direction तो सबके लिए एक जैसे है लेकिन जो भी करेगा वो अपना मनाएगा बाप से सभी को अपना सम्मंद पूरा रखना है इसमें दूसरों को नहीं देखना है ये सब धानाएं अपने को समझाने के लिए है क्या wrong है क्या right है वो दूसरों को समझाना माना अपने को समझाना दूसरों को जब समझाते हैं तो वास्तों में अपने को समझाते इसलिए बाबा भी कहते दूसरों को खबरदार करेंगे तो खुद भी खबरदार रहेंगे तो सभी ऐसी तेज रफतार से चल रहे हो ना अच्छा, बाकी सारे दिन की दिंचरिया का बाबा की याद का सर्विस का पूरा चार्ट रखते चलो शरीर निर्वा के लिए जो काम करते हूँ वो भी करना है लेकिन लोब लालच बहुत नहीं रखना है अपने पेट की आजीवी का जितना काम चलाना है बाकी जो टाइम है बुद्धी बल से बाकी टाइम पर ममा कहे बुद्धी बल से तन मन धन इश्वरिय कारिय में लगाने से फाइदा ही फाइदा है क्योंकि उससे अभी जमा होगा तो बाक कहते बच्चे अभी अपना जमा करो जिससे तुमको सौ होना हजार होना हो करके मिले अच्छा ममा कहे मीठे मीठे बहुत सपूत बच्चो प्रती और ऐसे अच्छी तरसे जो साउधान रह करके चल रहे हैं ऐसे बच्चो प्रती बाप दादा और मा का याद प्यार और गुट मौने आज का बाप दादा का मदुर वर्दान हम बच्चो के प्रती है बिंदू रूप बाप की याद से हर सेकंड कमाई जमा करने वाले पदमा पदम पती भव बिंदू रूप बाप की याद से हर सेकंड कमाई जमा करने वाले पदमा पदम पती भव आप बच्चे एक एक सेकंड में पद्मों से भी ज्यादा कमाई जमा कर सकते हैं जैसे एक के आगे एक बिंदी लगाओ तो दस हो जाता है फिर एक बिंदी लगाओ तो सो हो जाता है ऐसे एक सेकंड बिंदु रूप बाबा को याद गो इतनी बड़ी कमाई जमा करने वाले आप बच्चे अभी पदमा पदम पती बनते हो जो फिर अनेक जन्मों तक खाते रहेंगे बच्चों पर बाप को भी नाज है आज का स्लोगन है बिगड़े हुए कार्य को बिगड़े हुए संस्कारों को बिगड़े हुए मूर को शुब भावना से ठीक कर देना यही स्रेश्ट सीवा है बिगड़े हुए कार्य को बिगड़े हुए संस्कारों को बिगड़े हुए मूर को शुब भावना से ठीक कर देना यही स्रेश्ट सीवा है अच्छा ओम श्छान वी